Hello guys, welcome back to BFT family official YouTube channel. आज की इस वीडियो में गाइस हम बात करेंगे India वर्सेस आयरलैंड के बीच में जो मैच है, काफ़ी इंटरेस्टिंग मैच होगा। आयरलैंड तो जो है वो ऑफिशियली एलिमिनेट हो चुकी है टूर्नामेंट से, लेकिन वो कोशिश करेगी India के चांसेस यहाँ पर ख़राब करने की। लेकिन हेड टू हेड तो कुछ और कहता है और India टीम आप जानते हो स्ट्रॉन्ग है काफ़ी। यहाँ पर देखेंगे हम इस मैच में आपको हर चीज़ मैं बताने वाला हूँ, काफ़ी क्विक और आपके लिए बहुत ज़्यादा काम में आने वाली है। शुरू करते हैं प्रीव्यू को। सबसे पहले आप वेन्यू देखो, Gqeberha का वेन्यू है Saint George park. टॉस होगा गाइस शाम छः बजे। आज एक ही मैच है, डबल हेडर नहीं है because अब हम फाइनल्स की तरफ बढ़ रहे हैं धीरे धीरे। पिच की बात करें तो पिच गाइस थोड़ी सी ट्रिकी है, इसलिए मैंने आपको यहाँ पर लास्ट चार मैच के एग्जाम्पल के थ्रू समझाने वाला हूँ। यहाँ पर देखो चेज़ हुआ, फिर चेज़ हुआ, फिर यहाँ पर चेज़ हुआ, यहाँ पर चेज़ नहीं हुआ, और ये जो चेज़ नहीं हुआ ये India ही थी, ग्यारह रन से रह गया था। यहाँ पर गाइस आप देखो अदर मैच वेन्यूज़ पे जो मैचेस हो रहे हैं वर्ल्ड कप के, आपने देखा होगा वहाँ पर कि आराम से एक सौ बीस, एक सौ साठ मतलब डेढ़ सौ रन तक तो आराम से बन ही रहे हैं। लेकिन यहाँ पर आप देखो कि स्कोरिंग किस तरह की हो रही है। एक मैच छोड़ दो एक सौ इक्यावन वाला, उसके अलावा एक सौ चौबीस, एक सौ बारह, एक सौ सात ऐसे ही स्कोरिंग यहाँ पर हो रही है। प्लस विकेट फॉल अच्छा खासा है, वो भी पहली पारी में सात विकेट, आठ विकेट, सात विकेट, छः विकेट। और दूसरी पारी में आप देखोगे तो विकेट फॉल कम है, ना के बराबर हो गया है यहाँ ऊपर। तो, तो बात करें किसको मदद मिल रही है किसको नहीं। पहली पारी में लास्ट चार मैचेस में यहाँ पर लेग स्पिनर्स को छः विकेट मिले हुए हैं, राइट आर्म ऑफ ब्रेक स्पिनर्स को तीन, राइट आर्म पेसर्स को उन्नीस विकेट मिले हुए हैं। वहीं दूसरी पारी में लेग स्पिनर्स को छः, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर को दो, राइट आर्म पेसर्स को दो विकेट मिले हैं। इन शॉर्ट यहाँ पर पहली पारी में पेसर्स को मदद ज़्यादा मिल रही है, स्पिनर्स को भी मिल रही है, लेकिन सिक्सटी फोर्टी का स्प्लिट है। वहीं दूसरी पारी में स्पिनर्स को मदद मिल रही है। टोटल बात करें लास्ट चार मैच की तो स्पिनर्स को यहाँ पर सत्रह विकेट मिले हुए हैं, पेसर्स को यहाँ पर इक्कीस विकेट मिले हुए हैं। तो दोनों ही आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और पहली पारी में पेसर्स थोड़ा सा ज़्यादा भी भर सकते हो जो पहले बॉलिंग कराई टीम उसके। यहाँ से गाइस प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन क्या होगा, India का ये लिखा हुआ है आपके सामने, आयरलैंड का ये लिखा हुआ है। यहाँ से क्या हो सकता है, आयरलैंड की तरफ से अब क्या है वो तो एलिमिनेट हो चुके हैं, तो यहाँ पर बेंच स्ट्रेंथ को जो है मौका दे सकते हैं। शॉन कवैनिक आ सकती हैं फॉर मैरी वॉल्ड्रन। यहाँ से गाइस डेम्सी भी टीम में आ सकती हैं। अब किसकी जगह फिट होंगी ये मुझे कंफर्म नहीं है। ले बॉल की जगह आ सकती हैं, कैरा म्यूरे या जेन मैजिकर, इन दोनों में से किसी एक की जगह आ सकती हैं। यहाँ से गाइस मैं हेड टू हेड की बात करें और आपको पिक्स बताऊँ उससे पहले गाइस एक ऑफर है आपके लिए बहुत अच्छा, वो मैं आपको यहाँ से बता देता हूँ। ये गाइस हमारा टेलीग्राम चैनल है, इसकी लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो जाकर ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पर गाइस मैंने दो ऑफर शेयर किए हुए हैं। एक तो गाइस ये हमारी, हमारा लाइव इलेवन के साथ मिल गया है। यहाँ पर गाइस आपको करना क्या है, सिर्फ एक हफ्ता, कल से शुरू हुआ था, नेक्स्ट संडे तक छः दिन का है।
आपको यहाँ पर मैक्सिमम कॉन्टेस्ट खेलने, किसी भी अमाउंट के आप कॉन्टेस्ट खेल सकते हो, लेकिन हर मैच में जो भी आप खेलते हो मैचेस उनमें मैक्सिमम कॉन्टेस्ट आपको यहाँ पर खेलना है। पाँच बंदों को पाँच पाँच सौ रुपये जो है प्राइस हमारी तरफ से दिया जाएगा ऑन संडे 26 फरवरी। तो इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, यहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगी। चैनल पर जैसे ही जाओगे चैनल की लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। साइन अप कोड यूज़ ज़रूर करना जिससे आप मेरी फ्रेंड लिस्ट में आ जाओ, ताकि ये मेरे बंदे देख सकें किन बंदों ने यहाँ पर खेले हैं मैक्सिमम, उनमें से पांच बंदे ये जो है लाइफ इलेवन वाले निकाल सकें। अच्छा एप्लीकेशन है, यूआई काफ़ी अच्छा है, हंड्रेड रुपीज़ मिनिमम विड्रॉल है, इंस्टेंट विड्रॉल भी अवेलेबल है और जो नॉर्मल विड्रॉल है वो भी सेम डे आ जाता है। तो यहाँ पर आप खेलें। दूसरा गाइस जो मैं आपको बताने वाला था ऑफर, ये आपके बहुत ज़्यादा काम का है, स्पेशली उन लोगों के लिए। यहाँ पर देखो लाइव इलेवन पे स्मॉल लीग खेलो दम से, काफ़ी कम एंट्री फीस है और जो कमीशन भी है काफ़ी कम है। लेकिन ग्रैंड लीग वाले बंदे भाई इसको मत छोड़ो। बैट बॉल इलेवन का एक हफ्ते का लीडर बोर्ड है, सिर्फ एक हफ्ते का। विनिंग्स देख लो, ये पीएसएल का है, टोटल दो लाख रुपए का वो है, ये गिव सॉरी लीडर बोर्ड है। पहला प्राइस एक लाख है, दूसरा तीस हज़ार है, फिर दस हज़ार है, इस तरीके के प्राइसेस हैं। शुरू हो रहा है बीस फरवरी यानी आज से, छब्बीस फरवरी को ख़त्म होगा। इसमें गाइस करना क्या है, जो भी पीएसएल के मैचेस होंगे उनमें दो तीन चार टीम आप अपनी डालो, उसके पॉइंट्स काउंट होंगे लीडर बोर्ड के ऊपर। तो ये पीएसएल के लिए काफ़ी अच्छा, सिर्फ छः दिन का, इसलिए मैं कह रहा हूँ आप सब लोग ट्राई करो। ग्रैंड लीग से जो पैसा आएगा वो तो आपका होगा ही होगा, प्लस जो आपके पॉइंट्स ऐड होंगे वो पैसा आपका लीडर बोर्ड से विनिंग्स होंगी। यहाँ से गाइस वुमेंस वर्ल्ड कप का भी लीडर बोर्ड है, ये भी आज से शुरू है बीस से और छब्बीस को ख़त्म होने वाला है। सिर्फ छः दिन की बात है, खेलो। यहाँ पर पहला प्राइस पच्चीस हज़ार है, दूसरा दस हज़ार है, ये एक लाख का टोटल लीडर बोर्ड है। तो यहाँ पर ग्रैंड लीग खेलने वाले बंदे यहाँ पर खेलो। इसमें इनकी ग्रैंड लीग में बेनिफिट क्या होता है, तीन से चार हज़ार लोग खेलते हैं, हद से हद चार हज़ार खेलेंगे और फर्स्ट प्राइस पैंतीस हज़ार, चालीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार ऐसे होते हैं। तो आप लोग यहाँ पर खेलें और काफ़ी अच्छा करें। चलते हैं गाइस हम हमारे प्रीव्यू की तरफ। तो यहाँ से गाइस हेड टू हेड देखो, लास्ट आयरलैंड ने India के साथ कब खेला था, वर्ल्ड कप के अंदर ही खेला था 2018 में जो T20 worldcup हुआ था। उसमें गाइस क्या सीन था, आयरलैंड ने कहा था कि हम करेंगे बॉलिंग, 145 का टारगेट India ने दिया गया दिया था छः विकेट के नुकसान पर। यहाँ पे जब आयरलैंड चेस कर रही थी तो 93 पे आयरलैंड ऑलमोस्ट कोलैप्स हो गई थी। तो यहाँ पर गाइस हम देखें परफॉर्मेंस कौन से प्लेयर्स ने की थी जो आज के स्क्वाड में है, मतलब जो प्लेयर्स नहीं है उनका क्या बताना, जो प्लेयर्स हैं स्क्वाड में उनका बताते हैं कि परफॉर्मेंस कैसी हुई थी। तो आयरलैंड की तरफ से एमा रिचर्डसन थी, एक विकेट लेके गई थी और चार रन किए थे। लॉरा डेलानी जो कैप्टन है आयरलैंड की, एक विकेट लिया था, नौ रन किए थे। Gaby लुइस थी, नौ रन किए थे। बाकी जो प्लेयर्स थे वो आज के स्क्वाड में नहीं है, तो उनका बताने का कोई मतलब है नहीं। India की तरफ से कौन कौन था, स्मृति मंधाना थी, तैंतीस रन किए थे। जेमिमा रॉड्रिग्स ने अठारह रन किए थे। हरमनप्रीत कौर ने सात रन किए थे और एक विकेट लिया था। उस टाइम Harman Preet Kaur bowling कराती थी और अभी आप देखोगे तो ऑलमोस्ट डेढ़ साल होने वाला है हरमनप्रीत कौर ने बॉलिंग किसी भी टी ट्वेंटी में नहीं कराई है। यहाँ से गाइस दीप्ति शर्मा ग्यारह नॉट आउट किया था, प्लस दो विकेट लिए थे। राधा यादव ने उसी मैच में तीन विकेट लिए थे। तो ये थे India के प्लेयर्स की परफॉर्मेंसेस। अब गाइस देखो वेन्यू रिकॉर्ड प्लेयर्स का कौन सा है वो मैं अभी आपको दिखा देता हूँ, जो India ने यहाँ पर एक मैच खेला है। लेकिन हेड टू हेड तो इतना सा ही है हमारे सामने, यही है बस सात आठ प्लेयर्स जो हैं इन्हीं का रिकॉर्ड है, तो उसके अलावा कोई रिकॉर्ड है नहीं। तो मैं आपको एक प्रैक्टिकल नॉलेज के लिए यहाँ से प्लेयर्स का टेम्परामेंट किस तरीके का है वो समझा देता हूँ। यहाँ से गाइस हम पॉइंट्स टेबल देखें तो जैसा मैंने आपको बताया आयरलैंड जो है एलिमिनेट हो चुकी है। यहाँ से गाइस हम सबसे पहले आयरलैंड के जो है मैचेस देख लेते हैं कि इन्होंने कैसा परफॉर्मेंस किया है। लास्ट के इनके तीन मैच देखो, चार विकेट से आ रहे, फिर यहाँ सत्तर रन से आ रहे अगेंस्ट पाकिस्तान, क्योंकि पाकिस्तान का बॉलिंग अटैक बहुत अच्छा था। यहाँ से वेस्ट इंडीज़ से आ रहे अगेंस्ट छः विकेट के साथ। तो परफॉर्मेंस देखो इसमें कैसी रही है। Sorry guys, data connection on कर लेता हूँ मैं। ये गाइस आप देखो आयरलैंड ने जब इंग्लैंड के साथ खेला था अभी इसी सीज मतलब इसी वर्ल्ड कप में, तो ये तो वेन्यू दूसरा था, लेकिन प्लेयर का टेम्परामेंट देखते हैं किस तरीके का था। Gaby लुइस ने एज यूजुअल अच्छा ही किया था, मतलब मोस्टली अच्छा ही करती हैं, लेकिन यही है कि इतना एक्सपीरियंस नहीं है बड़ी बड़ी टीम्स के सामने खेलने का, तो यहाँ पर जल्दी भी फंस जाती हैं। एमी एंटर ने पंद्रह किया था, इस तरीके के परफॉर्मेंस इनके प्लेयर्स ने किया था, बाकी सब तो जीरो एक पे गए थे। लेकिन इनके बॉलर्स ने देखो परफॉर्मेंस कैसा किया, क्योंकि इनके बॉलर्स ने विकेट्स तो लिए हैं हर मैच में, हारे ज़रूर हैं लेकिन बॉलर्स ने तो अच्छा किया है नो डाउट। कैरा मुरे तीन विकेट लेके गई थी, Arlene Kelly एक विकेट लेके गई थी, यहाँ से ओला प्रेडेंगेस्ट एक विकेट लेके गई थी सिर्फ दो ओवर में तेरह रन देके, वो भी इंग्लैंड के सामने, तो अच्छी बात है ये। उसके बाद गाइस आयरलैंड ने कब खेला था अगेंस्ट पाकिस्तान, तो पाकिस्तान के सामने तो जाहिर सी बात है कोलैप्स होना ही है, बिकॉज पाकिस्तान का बॉलिंग अटैक काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, ये तो सभी जानते हैं। यहाँ से गाइस इनकी बैटिंग उस मैच में देखो कैसी थी, सॉरी बॉलिंग इनकी कैसी थी इस मैच के अंदर। यहाँ से गाइस देखो Arlene Kelly फिर से दो विकेट लेके गई थी, ले पॉल विकेट लेके गई थी और लॉरा डेलानी विकेट लेके गई थी। यहाँ से गाइस तीसरा मैच जो था आयरलैंड का वो था अगेंस्ट वेस्ट इंडीज़, उसमें कैसा परफॉर्मेंस था आयरलैंड के प्लेयर्स का। Gaby लुइस ने देखो फिर से अड़तीस रन किए, ओला प्रेंडरगेस्ट उस मैच में अच्छा कर गई थी सिक्सटी वन, हमारी कैप्टन भी यही थी। यहाँ से गाइस बॉलिंग की इनकी परफॉर्मेंस देखें तो बॉलिंग में इनने देखो यहाँ से ले पॉल ने एक विकेट लिया क्योंकि इनको चार ओवर मिले, अभी इनको टाल रहे थे, मतलब साइड ऐसे क्या कहते हैं उसको पार्ट टाइमर की तरह यूज़ कर रहे थे। फिर यहाँ से लॉरा डेलानी जो कैप्टन है उन्होंने एक विकेट लिया, तो डिसेंट परफॉर्मेंस है, मतलब आ, कुछ ही प्लेयर हैं जो आयरलैंड की बॉलिंग से आप यहाँ पर ध्यान दे सकते हो। अभी मैं आगे आपको टीम क्रिएशन के वक्त बता दूंगा। यहाँ से गाइस India की हम बात करें तो India ने देखो Gqeberha पे एक मैच खेला हुआ है, जहाँ जो ये ग्यारह रन से हार गए थे ना, उसके बारे में आपको मैं बता देता हूँ। जस्ट अ सेकेंड, ये था इंग्लैंड के साथ। अब मैं पहले ही समझ गया था कि यहाँ पर क्या होने वाला है। यहाँ पर गाइस आप देखो India ने इस वेन्यू के ऊपर बॉलिंग कैसी की थी। रेणुका सिंह पाँच विकेट लेके गई थी अगेंस्ट इंग्लैंड, तो ये बड़ी बात है, कोई छोटी बात नहीं है। शिखा पांडे को एक विकेट मिला था। यहाँ से गाइस क्या होता है, कुछ कुछ बॉलर्स को यहाँ पर जो है पार्ट टाइमर की तरह यूज़ कर लेते हैं, कभी भी हो जाते हैं। मतलब शेफाली तो पार्ट टाइमर ही है, राजेश्वरी गायकवाड़ देखो उस मैच में एक ही ओवर डाल के गई थी और राधा यादव चार डाल के गई थी। जब यादव राधा यादव की ज़रूरत होती है तो उनसे सिर्फ एक डलवाते हैं, जिसमें वो दो तीन रन दे के जाती हैं, विकेट भी लेके जाती हैं, तब उनसे दोबारा नहीं डलवाते हैं। लेकिन जब उनके हाथ में उनके मतलब जो उनकी बॉलिंग है ऑर्थोडॉक्स में उनको कुछ नहीं मिलना होता है तो उनसे पूरी बॉलिंग करा देते हैं, मतलब उम्मीद करते हैं कि आप विकेट लेके जाओ। तो यही है India ने इस वेन्यू पर देखो कैसा किया था। शर्मा जी को एक विकेट मिला था, सैंतीस रन, सबसे ज़्यादा पिटी थी, मतलब कह सकते हो सबसे ज़्यादा रन इन्होंने दिए थे। उसके बाद शिखा पांडे ने चार ओवर में बीस रन दिए थे, रेणुका सिंह ने चार ओवर में सिर्फ पाँच रन दिए थे। इनका पेस काफ़ी अच्छा है, लेकिन आप देखो कि तीन चार तीन मैच दो तीन मैच लग गए रेणुका सिंह को एक विकेट से ज़्यादा लेने में। यहाँ से कहते India की उस वेन्यू में बैटिंग से परफॉर्मेंस तो स्मृति मंधाना ने अच्छा किया था और जैसा चेसिंग के वक्त अच्छा करती हैं स्मृति मंधाना, फिफ्टी टू किया था। शफाली उस मैच में आठ पे गई थी बिकॉज इंग्लैंड का भी बॉलिंग अटैक काफ़ी अच्छा है और देखो लॉरेन बेल इनको लेके गई थी। यहाँ से जैमी ने तेरह किया था, हरमनप्रीत कौर चार पे गई थी, ऋचा घोष नो डाउट हर मैच में ये अच्छा कर रही है यार, चार दो, मतलब ये आप देखो कि ग्यारह रन से हारे हम सिर्फ, एकदम क्लोज मैच था। बाकी शर्मा जी सात पे नॉट ये रन आउट हो गई थी, पूजा वस्त्राकर नॉट आउट रही थी। तो ये था गाइस India का इस वेन्यू के ऊपर परफॉर्मेंस। और वैसे अगर हम बात करें तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर जो है सॉरी गाइस India का जो है अपर हैंड ही रहने वाला है। चलते हैं गाइस मैं टीम की तरफ, तो वहाँ पर मैं आपको कुछ प्लेयर्स के बारे में बता दूंगा, कैप्टन वाइस कैप्टन किनको रख सकते हो आज के मैच के अंदर। यहाँ से गाइस हम बात करें तो देखो ऋचा घोष खेलती हैं तो डिसेंट पिक वही रहेंगी, है ना, विकेट कीपिंग करती हैं वही रहेंगी। अदरवाइज यस्तिका खेलती हैं तो यस्तिका को भी आप ले सकते हो अपनी स्मॉल लीग टीम में। अभी पहले स्मॉल लीग की बात करेंगे, स्मॉल लीग में किसको लेना सही किसको लेना नहीं। शफाली को ले सकते हो, एक आध दो ओवर बॉलिंग करा सकती है कभी भी। Gaby Lewis को इनकी तरफ से यहाँ से ले सकते हो, जैमी को ले सकते हो आप, लेकिन फिर यहाँ से आगे दिक्कत हो जाएगी तो तीन बैटर्स के साथ ही रखो। ये नॉर्मल टीम है जो हर एप्लीकेशन पर काम करती है एक्सेप्ट Dream 11। यहाँ से शर्मा जी इंपॉर्टेंट, ओला प्रेडेंगेस्ट इंपॉर्टेंट। अब यहाँ से अभी तो मैं किसी को नहीं ले रहा हूँ क्योंकि पहले मैं यहाँ पे फोकस करूँगा। मुझे लग रहा है हंड्रेड परसेंट स्नेह राणा आज के मैच में खेलने वाली है, तो स्नेह राणा को मैंने टीम में रख लिया हुआ है। यहाँ से गाइस जब हम बात करें तो हमारे पास चार प्लेयर्स बचे हुए हैं अभी। चार प्लेयर्स में गाइस रेणुका को ले सकते हो, अगर India पहले बॉलिंग करे तो बिल्कुल ही मत छोड़ना रेणुका को, पेसर्स को यहाँ पर मदद मिली हुई थी लास्ट मैच। पाँच विकेट फिर से नहीं लेंगी लेकिन एक दो तो आपको लेके दे सकती हैं आराम से। Arlene Kelly इंपॉर्टेंट है, राधा यादव इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ से गाइस बचा, अब हम India का कोई नहीं ले सकते। India सेकंड बॉलिंग करेगी तो देखो यहाँ से अगर सेकंड बॉलिंग करे तो ही यहाँ से राजेश्वरी गायकवाड़ इंपॉर्टेंट रहेंगी, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है। अदरवाइज राधा यादव यहाँ से एक डिसेंट पिक है क्योंकि इनकी इंटेंट बहुत अच्छी लगती है मुझे। जब भी आप इनको बॉलिंग करते हुए देखोगे लाइव तो आपको समझ में आएगा। अब यहाँ से गाइस इनकी तरफ से हमें एक प्लेयर लेना है तो हम किसको ले सकते हैं? हाँ, मोस्ट प्रोबेबली कैरा मुरे को ले सकते हो, डिसेंट पिक है। अदरवाइज जैसा मैंने बताया डेमसी आज के मैच में खेल सकती हैं तो डेमसी को ले सकते हो, एक अच्छी पिक आपके लिए साबित हो सकती है। अदरवाइज फिर आप यहाँ पे आके इनकी कैप्टन को ले सकते हो, बहुत अच्छी पिक रहेंगी क्योंकि बैटिंग से कुछ कर सकती हैं और India के अगेंस्ट हेड टू हेड में एक विकेट लिया हुआ है तो इनके साथ भी आप जा सकते हो। अदरवाइज और कोई यहाँ से तो ऑप्शन है नहीं डिसेंट जाने का, ले पॉल के साथ जा सकते हो, चार ओवर में लेते। एमा रिचर्डसन सीनियर प्लेयर है टीम की, इनके साथ आप जा सकते हो। तो कुछ इस तरीके की गाइस आप टीम बना सकते हो आज के मैच में। कैप्टन वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन कौन अच्छे रहेंगे? अगर India पहले बॉलिंग करती है तो आप किसी पेसर के साथ जा सकते हो। राधा यादव का हेड टू हेड एक्सीलेंट है, तीन विकेट लिए हुए थे।
लेकिन यहाँ से क्या है, आपको मोस्ट प्रोबेबली करना क्या है, अगर India पहले बॉलिंग करती है तो यहाँ पर आपको एक चीज़ करनी है कि आप अपनी टीम में India के पेसर्स रखो, सेकेंड इनिंग का एक आध पेसर तो रखो ही रखो, है ना। बाकी ये जो है आपके काम में ही आने वाली है प्लेयर, इनको तो रखो। यहाँ पर आप चेंज कर सकते हो, लॉरा डेलानी का मैंने आपको ऑप्शन दिया हुआ है अच्छा खासा। बाकी ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छी ऑप्शन आपके लिए रहेंगी। स्मृति मंधाना को ग्रैंड लीग में कैप्टन बनाओ, दीप्ति शर्मा को कैप्टन बनाओ ग्रैंड लीग में। यहाँ से गाइस Gaby लुइस को एक आध टीम में वाइस कैप्टन बनाओ, क्योंकि आयरलैंड के पास खोने के लिए कुछ नहीं है। वो फियरलेस क्रिकेट आज के मैच में खेलेंगे, एंजॉय ही करेंगे, क्योंकि अब उनके पास खोने के लिए कुछ भी नहीं है। Arlene Kelly को बनाओ, Arlene Kelly बैटिंग से भी नॉक खेल सकती है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो यही प्लेयर्स हैं, इन पर आप फोकस करो और काफ़ी ज़्यादा अच्छी खासी विनिंग्स आज के मैच में करो। बाकी गाइस जो मैंने आपको ये बताया ना पिच का, बस यही है मेन जो भी है, इसको आप समझ लो लास्ट के मैचेस में यहाँ पर क्या हुआ है, तो आप आज के मैच में अच्छा खासा कर सकते हो। बाकी गाइस आपको अगर कुछ पूछना हो इस मैच से रिलेटेड तो इस वीडियो के नीचे कमेंट कर देना, कैप्टन वाइस कैप्टन कुछ भी पूछना हो तो मैं आपको उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। बाकी guys thank you for watching the video. Telegram channel ज़रूर ज्वाइन करना, इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगी, कमेंट में भी मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगी। Thank you.